आज भी याद है मुझे वो दूर गूंजता ट्रेन का हॉर्न, जो आज भी मुझे अपनी ओर खींचता है और जिसमें मुझे अपना भविष्य नजर आता है। और सच कहूं तो अब वही मेरा जुनून है, वही मेरी जिद है और वही मेरा सपना।
तो आपकी इसी जिद जुनून और आपके सपने को पूरा करने के लिए हमेशा की तरह एक बार फिर आपके साथ खड़ा है आपका अपना SSC MAKER परिवार, जिसने सपने देखने वाले लाखों बच्चों के सपनों को अपना सपना माना और पूरी जान झोंक कर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचाया।
तो यदि आप में भी है वही जिद और वही जुनून, तो हम हैं आपके साथ। रेलवे में एएलपी तथा टेक्नीशियन बनने का सपना देख रहे विद्यार्थियों के लिए SSC MAKER लेकर आया है पायलट बैच, जिसे बेहतरीन अनुभवी अध्यापकों की टीम ने मुख्य रूप से रेलवे एएलपी तथा टेक्नीशियन के एग्जाम के लिए तैयार किया है।
तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें हमारा पायलट बैच और अपने सिलेक्शन की जिम्मेदारी हमें सौंप दे।
पायलट बैच ज्वाइन करने के लिए डाउनलोड करें SSC MAKER ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं वीरेंद्र एक बार फिर से आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC MAKER परिवार पर। एक बार सभी साथी कमेंट करके आवाज और जो है आवाज के बारे में बता देंगे, और सभी आप कैसे हो भाई, आप सभी कैसे हो, एक, एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बता देना भाई, ठीक है। तो आज के सेशन की अपन शुरुआत करते हैं दोस्तों। आज का जो सेशन होने वाला है ये दोस्तों, ये हमारा रेलवे के लिए सेशन चल रहा है। तो सभी बच्चे, जो भी बच्चा रेलवे, रेलवे में देखो एएलपी हो गया, टेक्नीशियन हो गया, आर आर RPF Constable हो गया, आरपीएफ ग्रुप डी हो गया, एनटीपीसी हो गया और ये सारी एग्जाम होगी, यानी कि रेलवे की जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, वो इस सेशन को डेली डेली दोपहर 12 बजे अटेंड करना नहीं भूलें। डेली डेली दोपहर 12 बजे ये सेशन SSC MAKER के यूट्यूब चैनल पर लाइव होता है, तो कोई भी बच्चा इसको मिस ना करे, ठीक है। जो भी रेलवे के एग्जाम की तैयारी कर रहा है, इसमें अपन प्रैक्टिस सेट डिस्कस करते हैं। प्रैक्टिस सेट डिस्कस करते हैं तो जो भी देखो आपको मिक्स प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, आपके एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन मिलेंगे, आपको एग्जाम में हूबहू जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ना, वही क्वेश्चन अपन यहाँ पे डिस्कस कराते हैं। जो आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आ चुके उनमें कौन कौन से अच्छे क्वेश्चन थे वही अपन यहाँ पे डिस्कस कराते हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप डेली 12 बजे जुड़ना न भूलें SSC MAKER के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। तो आज के सेशन की शुरुआत करते हैं दोस्तों। आज का सेशन देखो, पहला न-, एक नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, फटाफट से एक नंबर क्वेश्चन को बना दी भाई। सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर एक को बना देंगे। सभी बच्चे देखो क्वेश्चन नंबर एक को बना देंगे। क्या मेरे को क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है, देखो एक व्यक्ति ने एक घड़ी 720 रुपए में बेची, यानी कि 720 रुपए में उसने घड़ी बेची, लेकिन जो घड़ी बेचना वो 20 परसेंट की हानि पे बेची थी, 20 परसेंट की हानि पे बेची थी। 20 परसेंट हानि का मतलब अगर अगर उसका कॉस्ट प्राइस, जैसे मान लो कॉस्ट प्राइस होता है ना, एक होता है सेलिंग प्राइस, ध्यान देना, देखो ध्यान देना सभी बच्चे, कॉस्ट प्राइस मैंने मान लिया सौ रुपए, कितना मान लिया सौ रुपए, तो मेरा अस्सी रुपए की बीस परसेंट की हानि हो रही है, तो मेरा cost price sorry selling price कितना हो जाएगा दोस्तों, अस्सी परसेंट हो जाएगा, अस्सी यूनिट हो जाएगा, अगर सौ यूनिट मैंने कॉस्ट प्राइस मान लिया तो। अब देखो मेरे को 80 यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है दोस्तों, यहाँ से 720, यानी कि आपको सेलिंग प्राइस दे रखा है 720 रुपए, तो 80 यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है दोस्तों, आपको देख रही है 720 रुपए। एक यूनिट की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, सात सौ बीस बटे अस्सी, सात सौ बीस बटे अस्सी। आपको पूछा क्या है, अगर उसको 25 परसेंट का लाभ प्राप्त होना, अगर उसको 25 परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए उस घड़ी को कितने मूल्य में बेचना चाहिए, तो देखो सौ रुपए के कॉस्ट प्राइस है, अगर उसको 25 परसेंट का लाभ लेना है, 25 परसेंट का लाभ लेना है तो 125 यूनिट में सेल करना पड़ेगा ना, 125 यूनिट में सेल करना पड़ेगा। एक यूनिट की वैल्यू आपके पास 720 बटे अस्सी है, तो 120 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, 120 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 120 से 125 से गुणा कर दूंगा, 125 यूनिट की वैल्यू पूछिए ना तो गुणा कर दूंगा तो कितना आएगा, देखो ये बार चला गया, ये नौ बार चला गया, कितना आ गया देखो यहाँ से 900, 900 प्लस 25 नौ दो सौ पच्चीस, कितना हो गया 225, तो मेरा कितना आ गया दोस्तों 1125, 1125 मेरा दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया right answer, option number option number B यहाँ पे दोस्तों मेरा राइट आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, प्रॉफिट और लॉस का क्वेश्चन था। प्रॉफिट और लॉस मैंने आपको पढ़ा रखा है, ढाई घंटे आपको पूरे पूरे कंसेप्ट हर टाइप के क्वेश्चन आपको कराए गए हैं, कहां पे, एग्जाम फिनिशर के यूट्यूब चैनल पे। तो जो भी बच्चा जिसको भी प्रॉफिट और लॉस में थोड़ा डाउट हो वो उस ढाई घंटे की वीडियो देख लेना, इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपको वीडियो देखना है अगर आपको प्रॉफिट और लॉस में डाउट हो। ठीक है, देखो एक सेकंड नंबर क्वेश्चन बना दीजिए। एक समकोण त्रिभुज, एक समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल है 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है, 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसके आधार की त्रिज्या कितनी दे रखी है, आधार की लंबाई और ऊंचाई। ये देखो एक समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज ऐसा होता है, समकोण त्रिभुज जिसका एक कोण समकोण होता है। देखो 6 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है। देखो एक तो आधार तो जैसे मान लिया 6 सेंटीमीटर है, ऊंचाई है 8 सेंटीमीटर, ठीक है भाई, ऊंचाई है 8 सेंटीमीटर। आपको इसका क्षेत्रफल दे रखा है 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसका इसका तीसरी भुजा क्या होगी, अब देखो समकोण त्रिभुज है, इसका आधार दे रखा है, इसका लंब दे रखा है, तो कर्ण क्या होगा, कर्ण होगा आधार का स्क्वायर रूट आधार का स्क्वायर प्लस कर्ण का स्क्वायर, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो यहां से कितना हो जाएगा रूट चौसठ प्लस छत्तीस, चौसठ प्लस छत्तीस और रूट सौ, रूट सौ का मान कितना आ गया दोस्तों मेरे पास आ गया दस, यानी कि इसकी तीसरी भुजा क्या होगी, तीसरी भुजा होगी दस centimetre. Option number option number C यहाँ पे दोस्तों मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आया समझ सभी को, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, बस यहाँ पे थोड़ा सा आपको सोचना था, आपको चीजों में पजल नहीं होना था। यहाँ पे देखो क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल अपने को बेफालतू में दे रखा है, क्षेत्रफल का यहाँ पे कोई रोल नहीं है। ठीक है भाई, क्षेत्रफल का यहाँ पे कोई भी रोल नहीं है। ठीक है भाई, देखो क्षेत्रफल का रोल कोई रोल नहीं है ना यहाँ पे, ठीक है। आगे आगे बढ़िए, देखो आगे बढ़िए, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन को बना दीजिए भाई, क्वेश्चन नंबर तीन को बना दीजिए फटाफट से सभी बच्चे। आसान क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। देखो एक शंकु की त्रिज्या, एक शंकु की त्रिज्या छह सेंटीमीटर और ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है। त्रिज्या क्या दे रखी है, छह सेंटीमीटर और ऊंचाई आठ सेंटीमीटर दे रखी है। इसका आयतन कितना होगा, यानी कि आपको शंकु का आयतन का फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो शंकु का आयतन कितना होता है दोस्तों, शंकु का आयतन, शंकु का आयतन कितना होता है दोस्तों, शंकु का आयतन सभी बच्चे बता देंगे। शंकु का आयतन क्या होता है, pi r square, pi r square h by three, pi r square h by three. देखो शंकु का आयतन ही पूछा है ना, शंकु का आयतन पूछा है तो ऐसे वैल्यू पुट कर दूंगा, वैल्यू पुट कर दूंगा। देखो पाई, पाई का मान कितना है बाईस बटे सात, सॉरी पाई का मान तो रखना ही नहीं अपन को, पाई की जगह पाई रख सकते हैं अपन, तो पाई की जगह मैंने पाई रख दिया, ठीक है। आर स्क्वायर का मान कितना है, छह का स्क्वायर कितना हो गया, छत्तीस हो गया, छह का स्क्वायर छत्तीस हो गया, इंटू एच का मान कितना है आठ बटे तीन बटे तीन, तो तीन का भाग इसमें दूंगा कितनी बार जाएगा बारह, कितनी बार जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, यानी कि छियानवे पाई। मेरा क्षेत्र सॉरी आयतन कितना आ गया, वॉल्यूम कितना आ गया दोस्तों, वो मेरा आ गया छियानवे पाई, यानी कि छियानवे pi. Option number, option number A यहाँ पे दोस्तों मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए मेरा यहाँ पे दोस्तों क्या हो गया, राइट आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखिए, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार को बना दीजिए भाई। क्वेश्चन नंबर चार को जो है सभी बच्चे फटाफट से बना देंगे भाई, सभी बच्चों के आंसर्स आने चाहिए भाई, सभी बच्चों के आंसर आने चाहिए। सभी बच्चे यहाँ पे क्वेश्चन बनाएंगे, बिना बनाए, बिना क्वेश्चन को बनाए कोई भी बच्चा यहाँ पे नहीं रहेगा, ठीक है। सभी बच्चों को आंसर देना है। एक कार्य को, एक कार्य को दस दिनों में पूरा कर सकता है, यानी कि ए एक कार्य को दस दिन में पूरा कर सकता है, जबकि बी उसी कार्य को तीस दिनों में पूरा कर सकता है। देखो ए कितने दिन में करता है दोस्तों, ए करता है दस दिन में, बी कितने दिन में करता है दोस्तों, बी करता है तीस दिन में, ठीक है। यदि वे एक साथ पांच दिन तक काम करते हैं तो पहले मेरा काम क्या होना चाहिए, पहले इनका एलसीएम निकालूंगा। एलसीएम कितना आएगा, इनका आएगा थर्टी, एलसीएम थर्टी आएगा। ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी। बी की एफिशिएंसी कितनी होगी, एक होगी। बी की एफिशिएंसी कितनी होगी, एक होगी। अब देखो आपको प्रोसीजर क्या है, क्या क्या प्रोसीजर से काम करें, ध्यान से देखना। पहले कौन काम कर रहा है, पहले दोनों काम करें, कितने दिन तक, ए प्लस बी काम करें, कितने दिन तक दोस्तों, पांच दिन तक। इतना काम हो चुका अपना, इतना काम हो चुका, प्लस आगे क्या काम बच गया, आगे कौन काम करेगा, आगे बी काम करेगा, कितने दिन तक काम करेगा, ये मेरे को निकालना है, ये मेरे को निकालना है, ठीक है भाई। अब टोटल काम हो जाएगा, जैसे मैंने मान लिया कि टी दिन तक, डी दिन तक काम करेगा, टी डेज तक काम करेगा, तो यहाँ पे टोटल काम कितना है, टोटल काम तीस है, तो तीस के बराबर कर दूंगा। तो ए प्लस बी का मान कितना है, ए प्लस बी का तीन और एक चार, चार और पांच यानी कि बीस काम तो हो चुका। प्लस बी की एफिशिएंसी क्या है, बी की एफिशिएंसी एक गुणा टी, एक गुणा टी बराबर कितना है तीस, यानी कि टी बराबर यहाँ पे कितना आ गया दोस्तों दस, टी बराबर कितना आ गया दस दिन, यानी कि बी उस काम को, बचे हुए काम को, देखो आपको यही तो पूछा है कि बी शेष काम को कितने दिन में पूरा करेगा, तो शेष काम को दस दिन में पूरा करेगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे मेरा राइट हो गया। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों यहाँ पे क्या हो गया, राइट आंसर हो गया, ठीक है। आया समझ, सभी को समझ में आया ना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पांच को बना दीजिए, क्वेश्चन नंबर पांच को बना दीजिए फटाफट से। क्वेश्चन नंबर पांच को जो है सभी बच्चे बना देंगे। पांच नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, फटाफट से बना दीजिए भाई। क्या कह रहा है मेरे को पांच नंबर क्वेश्चन, छात्रों के एक समूह को, छात्रों के एक समूह को एक प्रश्न हल करने के लिए कहा गया। आप देखो छात्रों का एक समूह है, ठीक है, छात्रों का एक समूह, मेरे को नहीं पता कि समूह में कितने छात्र हैं, ठीक है, समूह में कितने छात्र हैं वो मेरे को नहीं पता, वो मेरे को निकालने। देखो क्या बोला गया, छात्रों को एक समूह में प्रश्न हल करने को लेकर आ गया। दो बटे तीन छात्रों ने इसका सही ढंग से हल कर दिया, दो बटे तीन छात्रों ने सही ढंग से हल कर दिया। तो जैसे मैंने मान लिया कि उस समूह में एक्स छात्र थे, क्या मान लिया, एक्स छात्र थे। अब देखो सही यानी कि करेक्ट किस, करेक्ट कितने बच्चों ने किया, करेक्ट एक्स का दो तीन, दो तिहाई, दो बटे तीन छात्र, यानी कि एक्स का दो, दो बटे तीन। तो यहाँ पे देखो two x, two x by three बच्चों ने तो करेक्ट आंसर दे दिया भाई, टू एक्स बाई थ्री बच्चों ने तो करेक्ट आंसर दे दिया। अब देखो मेरे को नेक्स्ट लाइन क्या बोलेगी है, एक बटे छह छात्रों ने गलत आंसर दिया। तो बताओ रोंग कितने ने दिया, रोंग कितने ने दिया दोस्तों, एक्स बाई सिक्स ने, एक्स बाई सिक्स ने रोंग दे दिया। अब देखो और शेष बारह ने इसका प्रयास ही नहीं किया। देखो बारह बचे थे जिन्होंने अटेम्प्ट ही नहीं किया, जिन्होंने अटेम्प्ट ही नहीं किया। तो ऐसे कितने स्टूडेंट थे, ऐसे स्टूडेंटों की मेरे को संख्या दे रखी है कितनी, बारह दे रखी है। अब एक बात बताओ, ये तो करेक्ट आंसर देने वाले, ये रॉन्ग आंसर देने वाले, तो बच कितने गए दोस्तों, बच कितने गए, जो मेरे को बचेंगे वही तो मेरे वो होंगे ना कि जिन्होंने कोई अटेम्प्ट नहीं किया, यानी जिन्होंने अटेम्प्ट ही नहीं किया। वो कैसे निकालूं मैं एक्स की टर्म में, तो देखो एक्स मेरे पास टोटल है, यहाँ पे देखो मैं करेक्ट देने वाले और रॉन्ग देने वालों की संख्या निकाल लेता हूँ। करेक्ट और रॉन्ग देने वालों की संख्या टोटल कितनी होगी दोस्तों, वो होगी देखो इसको, इसका एलसीएम आ जाएगा छह, तो तीन दूनी से ये जाएगा चार एक्स, ये हो जाएगा चार एक्स प्लस एक्स, चार एक्स एक्स पांच एक्स, पांच एक्स बट छह, यानी कि जो आंसर देते हैं ना, चाहे गलत देते हैं सही देते हैं, वो उनकी संख्या है पांच एक्स बटे छह। अब देखो जो आंसर नहीं देते, जो अटेम्प्ट नहीं करते, जो अटेम्प्ट नहीं करते, जो अटेम्प्ट नहीं करते उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, देखो टोटल है एक्स, एक्स में से आंसर देने वालों की संख्या घटा दूंगा, पांच एक्स बाई छह घटा दूंगा, तो मेरा कितना आ जाएगा, जो अटेम्प्ट नहीं करते यानी कितना आ जाएगा छह एक्स, छह एक्स में से पांच एक्स जाएगा एक्स बाई सिक्स, यानी कि उनकी संख्या कितनी आएगी x by six, x by six उनकी संख्या आ गई। लेकिन मेरे को उनकी संख्या तो दे रखी है, उनकी संख्या तो बारह है, तो यानी एक्स बाई सिक्स को मैं बारह के बराबर कर सकता हूँ, बारह के बराबर कर सकता हूँ। तो एक्स का मान कितना आ गया यहाँ पे, एक्स का मान आ गया दोस्तों बारह छह बहत्तर, यानी कि मेरी एक्स का मान कितना है दोस्तों बारह छह बहत्तर, यानी कि बहत्तर मेरे पास क्या है, एक्स ही मेरे को निकालना था। आपको क्या निकालना था, कुल कितने छात्र थे, कुल छात्र मैंने एक्स माने थे, तो एक्स की नंबर कितना आ गया दोस्तों, वो आ गया बहत्तर, यानी कि एक्स संख्या कितनी है वो है बहत्तर। यानी कि आपके समूह में कितने स्टूडेंट थे, आपके समूह में दोस्तों कितने स्टूडेंट थे, आपके समूह में बहत्तर स्टूडेंट है, सेवेंटी टू स्टूडेंट वहां पे थे। आया समझ सभी को, सभी को समझ में आया ना। देखो क्या करा मैंने यहाँ पे, टोटल मान लिया एक्स, ठीक है, मैंने निकाल दिया कि करेक्ट आंसर देने वाले कितने थे, वो थे एक्स का दो तिहाई यानी कि दो बटे तीन, तो टू एक्स बाई थ्री आ गया। रॉन्ग आंसर देने वाले एक्स बाई सिक्स थे, दोनों को जोड़ दिया, ये तो दोनों कौन आ गए, दोनों को जोड़ा तो पांच एक्स बाई सिक्स आया। ये कौन से स्टूडेंट आ गए जिन्होंने आंसर दिया है, चाहे गलत दिया चाहे सही दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहाँ पे मेरा एक्स है, एक्स में से पांच बटे पांच एक्स बाई छह घटा दूंगा, यानी कि एक्स टोटल संख्या में से आंसर देने वालों संख्या की घटा दूंगा, तो यहाँ पे आंसर नहीं देने वालों की संख्या बचेगी ना, तो आंसर नहीं देने वाले संख्या की वाले स्टूडेंट की संख्या बारह है, तो एक्स बाई सिक्स को मैंने बारह के बराबर कर दिया तो मेरा यहाँ पे बारह छह का क्या आएगा, बेहतर, यानी कि बेहतर मेरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप में भी कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो करेक्ट आंसर देते हैं, कुछ बच्चे रॉन्ग आंसर देते हैं, ठीक है, इनमें तो कोई बात नहीं है, तो अच्छे स्टूडेंट है जो आंसर देते हैं ना वो सारे अच्छे स्टूडेंट होते हैं। अब इनमें कौन से बच गए, आप में भी ऐसे एक्स बाई छह स्टूडेंट ऐसे हैं जो आंसर नहीं देते, जो आंसर नहीं देते वो भाई यहाँ पे बुरे स्टूडेंट है, ठीक है। तो आप में भी कुछ ना कुछ एक्स बाई सिक्स यहाँ पे होंगे जो आंसर ही नहीं देते, गलत सही की तो बात छोड़ो, आंसर ही नहीं देते, अटेम्प्ट ही नहीं करते क्वेश्चन को, क्वेश्चन को अटेम्प्ट ही नहीं करते भाई, क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो वो सीख नहीं पाएंगे। तो ये स्टूडेंट एक्स बाई सिक्स में जो भी है ना वो कभी सीख नहीं पाएंगे, वो अटेम्प्ट ही नहीं करे। अब देखो जो गलत सही कर रहे हैं तो वो सीख पाएंगे कभी ना कभी, आज गलत कर रहे हैं तो कल सही करेंगे, कल भी गलत करें तो परसों सही करेंगे, परसों भी करेंगे तो उसके अगले दिन करेंगे, लेकिन करेंगे जरूर भाई, वो करेंगे जरूर, वो अटेम्प्ट कर रहे हैं ना वो सही करेंगे एक दिन, ठीक है। तो भाई आपको एक्स बाई सिक्स में नहीं आना, आपको इन फाइव एक्स बाई सिक्स में आना है, आपको आंसर देने वाले स्टूडेंट में आना है, बेशक गलत देने वाले में आओ सही देने वाले हो, वहां पे सीख के आगे बढ़ो, ठीक है। तो आपको इन स्टूडेंट में आना है, इनमें नहीं, इनमें आना है, इनमें नहीं, ठीक है भाई। आया समझ सभी को? तो आंसर देने वाला बनो, अटेम्प्ट नहीं करने वाला मत बनो भाई, ठीक है। चलिए देखो आगे, आगे देखो question number, question number, question number पांच छह से पहले मैं आपको बता दूंगा RRB, RRB constable, sorry RPF constable और एसआई के लिए SSC MAKER के एप्लीकेशन पे एक बैच उपलब्ध है, जिसमें आपको देखो लाइव रिकॉर्डेड क्लासेज मिलेंगी, क्लास नोट्स भी आपको मिलेंगी, एक्सपर्ट आपको फैकल्टी पढ़ाएगी, डाउट सेशन भी आपको ले जाएंगे, यानी कि बहुत ही मिनिमम फी के साथ आपको, आपको ये सारे कोर्सेज, आपको ये सारा कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है बिल्कुल आपकी मिनिमम फी के साथ, ठीक है। तो आपको जुड़ना नहीं भूलना है अगर आप RPF Constable और एसआई की तैयारी कर रहे हो, ठीक है भाई। तो SSC MAKER के ऐप पे जाके आपको ये कोर्स मिल जाएगा, वहां पे जाके आप परचेज कर सकते हो भाई, ठीक है। इसके आगे देखो आर्मी अग्निवीर हो गया, झारखंड पुलिस हो गया, RRB ALP technician हो गया, एसएससी सीजीएल के लिए हो गया, सारे के लिए, सारों के एग्जाम की तैयारी SSC MAKER एप्लीकेशन आपको करा रहा है। तो जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हो वहां पे भाई जुड़ सकते हो, ठीक है, वहां पे भाई आप जुड़ सकते हो, ठीक है भाई। देखो एक पाइप, एक पाइप ए टैंक को तीन घंटे में भर सकता है, पाइप बी उसी टैंक को चार घंटे में भर सकता है, और पाइप सी, पाइप सी छह घंटे में खाली कर सकता है भाई, खाली कर सकता है। यानी कि दो तो इनलेट पाइप है और एक आउटलेट पाइप है। ए बी सी तीन पाइप है। देखो ए कितने घंटे में भर सकता है, तीन घंटे में भर सकता है। बी कितने घंटे में भर सकता है, बी चार घंटे में भर सकता है। सी कितने घंटे में खाली कर सकता है, तो सी छह घंटे में खाली कर सकता है, यानी कि इसकी एफिशिएंसी इसकी क्या आएगी, माइनस में चीज आएगी, ठीक है भाई। <coughs> अब देखो काम वही है, काम मेरे को वही है, मेरा टोटल एलसीएम कितना आएगा, टोटल एलसीएम कितना आएगा, वो आएगा दोस्तों मेरा बारह, कितना आएगा बारह, यानी कि मेरी टोटल कैम, टोटल कैपेसिटी कितनी है भाई, टोटल कैपेसिटी कितनी है बारह लीटर, कितनी बारह लीटर मान ली मैंने, तो ए की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी प्लस फोर, कितनी आ जाएगी प्लस फोर, बी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी प्लस थ्री, कितनी आ जाएगी प्लस थ्री, सी की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी माइनस टू, कितनी आ जाएगी दोस्तों माइनस टू, सी की एफिशिएंसी आ जाएगी। यदि तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, तीनों पाइप को अगर मैं एक साथ खोल दूंगा तो तीनों तीनों की एफिशिएंसी का योग करूंगा, तीनों के एफिशिएंसी का योग गुना टाइम बराबर टोटल टैंक की कैपेसिटी, टोटल है बारह, टोटल बारह मान ली मैंने।
अब देखो तीनों टैंक की कैपेसिटी दोस्तों कितनी होगी मेरी, तीनों टैंक की कैपेसिटी दोस्तों कितनी होगी, वो होगी देखो चार और तीन सात, सात में से दो, सात में से दो घटाऊंगा कितना आएगा, पांच आएगा। देखो चार प्लस तीन माइनस दो गुना टी, यानी कि यहाँ पे कितना आ जाएगा पांच गुना टी, पांच गुना टी बराबर कितना आ जाएगा बारह आ जाएगा, कितना आ जाएगा बारह आएगा। टी बराबर कितना आ गया, टी बराबर आ गया दोस्तों यहाँ पे पांच दूनी दस और पांच चौके बीस, दो पॉइंट चार, दो पॉइंट चार यहाँ पे दो पॉइंट चार घंटे, दो पॉइंट चार घंटे उसको लगेंगे, यानी कि option number, option number C दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया सभी को, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दोस्तों राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जो है राइट हो जाएगा, ठीक है भाई। आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, आसान क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था भाई। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात को बना दीजिए भाई। क्वेश्चन नंबर सात को जो है सभी बच्चे बना देंगे। क्या मेरे को कह रहा है कि एक पिता और उसके बेटे की उम्र का योग, एक पिताजी हैं और उसके बेटे हैं, उनकी उम्र का योग पचपन साल है, ठीक है। उम्र का योग दोनों की का दे रखा आपको। पांच साल पहले, पांच साल पहले पिता की उम्र से चार गुना थी, यानी कि पिता की उम्र बेटे की उम्र से चार गुना थी, बेटे की उम्र से चार गुना थी। ये तो ये तो है बेटा, ये तो है बेटा, ये है पिताजी, ये तो है पिताजी। तो जैसे मान लिया, मान ली कि पांच साल पहले बेटे की उम्र एक्स थी, बेटे की उम्र अगर एक्स थी और पिता की उम्र चार गुना थी, पांच साल पहले की बात हो रही है, पांच साल पहले की बात हो रही है, पांच साल पहले, ध्यान रखना ये पांच साल पहले, पांच साल पहले की उम्र की बात हो रही है, पांच साल पहले, पांच साल पहले क्या सिचुएशन थी, अगर बेटे की उम्र एक्स थी ना तो पिता की उम्र फोर एक्स थी, पिता की उम्र उस टाइम पे कितनी थी, फोर एक्स थी, ठीक है। अब वर्तमान की बात क्या हो रही है, वर्तमान में क्या बात हो रही है, ये क्या है वर्तमान की बात। वर्तमान कब आएगा दोस्तों, वर्तमान कब आएगा, जब पांच साल पहले मैं पांच साल जोड़ दूंगा, यानी कि इसमें भी पांच ऐड कर दूंगा, इसमें भी पांच ऐड कर दूंगा। अब देखो वर्तमान में क्या सिचुएशन है, पिता की उम्र तो होगी चार एक्स प्लस पांच और बेटे की उम्र होगी एक्स प्लस एक्स प्लस पांच, बेटे की उम्र होगी एक्स प्लस पांच, दोनों का योग कितना दे रखा है, दोनों का योग मेरे को कितना दे रखा है, पचपन साल दे रखा है, पचपन दे रखा है। तो यहाँ से चार और एक कितना हो गया, पांच एक्स, पांच एक्स प्लस दस, पांच एक्स प्लस दस बराबर कितना आ गया, पचपन आ गया, ठीक है भाई। यहाँ से पांच एक्स बराबर कितना आ गया दोस्तों, वो आ गया मेरे पास पचपन माइनस दस यानी कि पैंतालीस आ गया, कितना आ गया, पैंतालीस आ गया। एक्स बराबर कितना आ गया दोस्तों, एक्स बराबर आ गया नौ पंजे पैंतालीस यानी कि नौ साल। एक्स बराबर कितना आ गया, नौ साल। एक्स क्या माना था दोस्तों मैंने, एक्स मैंने माना था पांच साल पहले बेटे की उम्र, पांच साल पहले बेटे की उम्र, तो एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया नौ, ठीक है। अब आपको पूछा गया पुत्र की वर्तमान आयु पूछी है, ये तो पांच साल पहले की आयु है, वर्तमान आयु क्या हो जाएगी, प्लस पांच कर दूंगा, प्लस पांच कर दूंगा तो नौ में से प्लस पांच करूंगा कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा मेरा प्लस चौदह, कितना आ जाएगा नौ और पांच चौदह, यानी कि बेटे की वर्तमान उम्र कितनी है, वो है चौदह ईयर्स, कितने हैं चौदह वर्ष। ये तो बेसिक तरीका हो गया। एक आपका तरीका मैंने क्या बताया था, यहाँ पे ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, आप ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो। आप पहले पांच साल पांच, आप वर्तमान उम्र बेटे की कितनी मानो, सोलह मानो, फिर उसमें पांच साल घटाओ और पिता की उम्र को दुगनी करो, फिर दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कराओ, जो भी ऑप्शन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर देगा इसका मतलब वो आंसर राइट है, अदरवाइज वो आंसर गलत है, ठीक है। तो आप ऑप्शन से ही चेक कर सकते हो, अदरवाइज एक्स मान के भी आप कर सकते हो, ठीक है भाई। तो जो मर्जी आपकी है, आप ऑप्शन से करो बहुत बढ़िया है, आप एक्स मान के करो तो भी बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
एक्स मान के करोगे तो कई क्वेश्चन में आप फंस जाओगे, कई क्वेश्चन लेंदी हो जाएंगे और आंसर भी गलत आने की संभावना बढ़ जाएगी। ऑप्शन से करोगे हर क्वेश्चन को आप राइट तरीके से बना दोगे, ठीक है, और बिल्कुल ही कम समय बना दोगे, ठीक है भाई। मेरा फर्ज है दो आपको दोनों तरीके बताना, मेरा फर्क है आपको दोनों, मेरा फर्ज है आपको दोनों तरीके बताना, बेसिक भी बताना और आपको ट्रिक भी बताना। तो मर्जी आपकी है, आप कौन सा तरीका जो है अडोप्ट करते हो, ठीक है भाई। आगे देखो क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है कि तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में अट्ठारह विद्यार्थी क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है। तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा है भाई, तीस विद्यार्थियों की एक कक्षा है, तीस विद्यार्थी टोटल है भाई, टोटल है। अट्ठारह विद्यार्थी तो क्या खेलते हैं, अट्ठारह विद्यार्थी तो क्रिकेट खेलते हैं, क्या खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है। अट्ठारह विद्यार्थी क्रिकेट खेलते हैं भाई, अट्ठारह विद्यार्थी क्रिकेट खेलते हैं, खेलिए भाई क्रिकेट वाले, सी वाले अठारह हो गए। और पंद्रह विद्यार्थी फुटबॉल खेलते हैं, पंद्रह विद्यार्थी क्या खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं। तो ये वेन डायग्राम का क्वेश्चन है। पंद्रह विद्यार्थी क्या खेलते हैं, फुटबॉल खेल, ये क्या की फुटबॉल, ठीक है। अब देखो इनमें से कुछ विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो दोनों खेल खेलते हैं, जो दोनों खेल खेलते हैं, तो दोनों वाले कहां पे आएंगे, दोनों वाले दोनों के बीच में आएंगे भाई, दोनों के बीच में आएंगे। वो कितने हैं, बारह स्टूडेंट। कितने हैं दोस्तों, वो है बारह स्टूडेंट। अब एक बात बताओ, ये बारह तो दोनों खेल खेलते हैं, यानी बारह क्रिकेट भी खेलते हैं, फुटबॉल भी खेलते हैं। अगर देखो बारह फुटबॉल में आएंगे तो ओनली ओनली क्रिकेट खेलने वाले कितने हैं, ओनली क्रिकेट खेलने वाले दोस्तों हैं छह। ओनली क्रिकेट खेलने वाले कितने हैं दोस्तों, वो है छह। ओनली फुटबॉल खेलने वाले कितने हैं दोस्तों, ओनली फुटबॉल खेलने वाले हैं तीन। ओनली फुटबॉल खेलने वाले कितने हैं दोस्तों, वो है तीन। अब देखो खेल खेलने वाले स्टूडेंट कितने हैं, देखो बारह तो दोनों खेलते हैं, तीन फुटबॉल खेलते हैं, छह खेलते हैं। मैं आपसे पूछूं कि टोटल कितने स्टूडेंट हैं जो कोई भी एक खेल खेलते हैं, यानी कि जो खेल खेलते हैं। तो देखो खेल में दोनों खेल खेलने वाले भी आएंगे और एक खेल खेलने वाला भी आएगा और सारे यहाँ पे स्टूडेंट आएंगे। यानी कि खेल कितने स्टूडेंट खेलते हैं, देखो छह और बारह अठारह, अठारह और तीन कितना हो गया, अठारह और तीन कितना हो गया दोस्तों, अठारह और तीन हो गया इक्कीस। यानी कि इक्कीस स्टूडेंट ऐसे हैं जो कोई ना कोई खेल तो खेलते ही हैं, जो कोई ना कोई खेल तो खेलते ही हैं। तो आपको ऐसे स्टूडेंट बताने कि कक्षा में कितने छात्र इनमें से कोई भी खेल नहीं खेलता, यानी कि दोनों में से एक कोई भी खेलता हो लेकिन खेलते हैं इक्कीस स्टूडेंट। टोटल स्टूडेंट है तीस, टोटल स्टूडेंट है तीस, तीस में से मैं इक्कीस घटा दूंगा तो मेरे पास कौन से स्टूडेंट आ जाएंगे दोस्तों, नौ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कोई भी खेल नहीं खेलते, यानी कि जो डल हैं बिल्कुल, जो कोई भी एक्टिविटी में भाग नहीं लेते, कोई भी कोई भी यहाँ पे स्पोर्ट्स में भाग नहीं ले रखा, कोई भी खेल नहीं खेल रहे, ठीक है, उनको डर लगता है खेल खेलने से। तो नौ स्टूडेंट ऐसे हैं, तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, मेरा आंसर डी हो जाएगा, ठीक है भाई, डी आंसर मेरा राइट हो जाएगा। समझ में आया सभी को? आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ को बना दीजिए भाई। क्वेश्चन नंबर नौ को जो है सभी बच्चे बना देंगे। क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, ध्यान से देखना। छह सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर लंबाई वाले भुजाओं के त्रिभुज की सबसे बड़े कोण का मान बताना है। सबसे बड़े कोण का मान आपको बताना है। देखो कैसे बताओगे, आपके पास त्रिभुज है, एक त्रिभुज है, ठीक है भाई, एक त्रिभुज है, एक भुजा है उसकी छह, एक भुजा है आठ, एक भुजा है दस, एक भुजा है दस। अब देखो कई बच्चों को तो यहाँ पे पता होगा, वो देखते ही बता देंगे कि ये समकोण त्रिभुज होगा, ये देखते ही बता देंगे कि हाँ सर ये समकोण त्रिभुज होगा। देखो समकोण त्रिभुज कैसे होगा, देखो छह का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है, ठीक है। आठ का स्क्वायर कितना होता है, वो होता है चौसठ, कितना होता है चौसठ। तो दोनों का स्क्वायर का रूट करता हूं ना मैं, तो यहाँ पे दस आता है। इसका मतलब वहां पे पाइथागोरस प्रमेय सिद्ध हो रही है, पाइथागोरस प्रमेय सिद्ध हो रही है। इसका मतलब ये राइट एंगल ट्रायंगल के आधार और लंब है और ये राइट एंगल ट्रायंगल का कर्ण है। आप देखते बता पाओगे, अदरवाइज देखो आप देखते नहीं बता पाओ ना तो आप चेक कर सकते हो। कैसे चेक करोगे, आपको चेक क्या करना है दोस्तों, आपको सबसे बड़ी सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर करना है, सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर करना है, ठीक है। आपने कर दिया, कितना आ गया, सौ आ गया। सबसे बड़ी भुजा का स्क्वायर कितना आ गया, सौ आ गया, ठीक है। अब आपको दोनों छोटी भुजा है ना उनका स्क्वायर का योग करना है। तो अब छत्तीस का छह का स्क्वायर करोगे छत्तीस आएगा, आठ का स्क्वायर करोगे चौसठ आएगा, ठीक है। आप चौसठ आएगा तो देखो सौ बराबर सौ आ रहा है, सौ बराबर सौ आ रहा है। इसका मतलब इसका मतलब ये क्या है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल। तो राइट एंगल ट्रायंगल कैसे बनता है, देखो इसमें एक कोण नब्बे डिग्री का होता है, एक कोण नब्बे डिग्री का होता है। देखिए मैंने मान ली कि ये भुजा छह है, ये भुजा आठ है, सबसे बड़ी भुजा क्या होती है, कर्ण होती है। सबसे बड़ी भुजा क्या है इसमें दस है, यानी कि दस क्या आ जाएगा, कर्ण आ जाएगा। तो ऐसा एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा। अब आपको बताना कि इसमें सबसे बड़ा कोण क्या होगा। देखो एक राइट एक राइट एंगल ट्रायंगल में नब्बे डिग्री तो होता ही होता है, नब्बे डिग्री तो होता ही होता है। क्या दूसरा कोण नब्बे डिग्री से बड़ा हो सकता है क्या? सभी बच्चे बताएंगे, क्या दूसरा कोण नब्बे डिग्री से बड़ा हो सकता है क्या भाई? नब्बे डिग्री से बड़ा कभी हो सकता है क्या? आप एक बात सोच के देखना, अगर मेरा कोण दूसरा कोण है, दूसरा कोण नब्बे डिग्री भी हो गया, नब्बे डिग्री भी हो गया, तो दो कोणों का योग कितना हो जाएगा? जैसे मान लो दूसरा कोण भी नब्बे डिग्री हो गया, तो दो कोणों का योग यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। तो तीसरा कोण क्या आएगा भाई? तीसरा कोण तो कुछ बचा ही नहीं यहाँ पे। इसका मतलब दूसरा कोण नब्बे डिग्री भी नहीं हो सकता, नब्बे डिग्री से बड़े तो दूसरी बात है, नब्बे डिग्री से बड़ा तो बड़ी बात है, लेकिन नब्बे डिग्री के बराबर भी नहीं हो सकता दूसरा कोण, नब्बे डिग्री के बराबर नहीं हो सकता। इसका मतलब नब्बे डिग्री छोटा ही होगा, कोई ना कोई छोटा होगा, कुछ भी हो सकता है, वो मेरे को पता नहीं, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है, लेकिन मेरा एक कोण नब्बे डिग्री होगा जो कि सबसे बड़ा होगा, जो कि सबसे बड़ा कोण होगा। तो ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे मेरा सबसे बड़ा कोण क्या आ जाएगा, 90 डिग्री, 90 डिग्री मेरा ऑप्शन नंबर बी जो है राइट हो जाएगा, ठीक है भाई। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस को देखिए भाई, साधारण ब्याज पर एक धनराशि छह वर्ष में दोगुनी हो जाती है। साधारण ब्याज पर क्या बन रहा है भाई, एक धनराशि छह वर्ष में, एक धनराशि क्या हो रही है, छह वर्ष में दुगनी हो रही है, एक धनराशि छह वर्ष में दुगनी हो रही है, ठीक है भाई, छह वर्ष में, छह वर्ष में दुगनी हो जाती है। सामान्य ब्याज पर, सामान्य ब्याज पर कितने वर्षों में यह मूल धनराशि का चार गुना हो जाएगी? देखो ध्यान से समझना कैसे करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, देखो बहुत ही इजी होते हैं, आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, तो आपको एक कंसेप्ट समझना पड़ेगा, कंसेप्ट आपको समझना पड़ेगा साधारण ब्याज और कंपाउंड इंटरेस्ट यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज में इस टाइप के क्वेश्चन का अलग कंसेप्ट होता है, साधारण ब्याज में इस टाइप के क्वेश्चन का अलग कंसेप्ट होता है। ध्यान से देखना, देखो कैसे करते हैं। साधारण ब्याज की बात चली हुई ना अपने पास, साधारण ब्याज की बात चली हुई है, तो देखो साधारण ब्याज का मतलब क्या होता है, यानी कि कोई हमेशा ब्याज समान होता है, हमेशा हर वर्ष का ब्याज समान होता है। कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है, वहां पे ब्याज अलग अलग होता है, जबकि साधारण ब्याज में हर वर्ष का ब्याज समान होता है। एक वर्ष का सौ रुपए तो दूसरे वर्ष का भी सौ रुपए होगा, तीसरे वर्ष का भी सौ रुपए होगा।
तब अपन देखो उस हिसाब से क्वेश्चन कैसे करेंगे, ध्यान से देखना। एक धनराशि है, जैसे एक धनराशि है छह वर्षों में, देखो एक धनराशि मैंने मान ली कि कोई धनराशि एक रुपए थी, ठीक है, एक रुपए थी, छह वर्ष में कितनी होगी दोस्तों, छह वर्ष में कितनी होगी, छह वर्ष में स्वयं की दुगनी होगी, यानी कि दो होगी, एक से कितनी होगी, दो होगी। धनराशि एक रुपए की थी, कितनी बन गई, दो बन गई। तो देखो दो कैसे बन गई दोस्तों, छह वर्ष में कुछ ना कुछ ब्याज लगा होगा, छह वर्ष में ब्याज यानी कि सिंपल इंटरेस्ट कितना लगा दोस्तों, वो मेरा लगा एक रुपए, कितना लगा, एक रुपए, ठीक है भाई। यानी कि अब एक बात बताना, एक रुपए ब्याज लगा मेरा छह वर्ष में, एक रुपए ब्याज लगा मेरा छह वर्ष में, ठीक है, यानी यहाँ पे ब्याज पे काउंटिंग चलेगी, यहाँ पे चीजें चलेंगी ब्याज पे, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट मेरा एक रुपए था ना, वो कितने रुपए में बढ़ा, वो छह वर्ष में बढ़ा, यानी कि एक रुपए सिंपल इंटरेस्ट के लिए मेरे को छह वर्ष इंतजार करना पड़ेगा। ऐसे कैसे भी समझ लो आप, एक रुपए सिंपल इंटरेस्ट कब गेन हो रहा है, छह वर्ष में गेन हो रहा है, ठीक है। ऐसे आपको देखो क्या पूछा है, आपको पूछा गया कि समान धनराशि, समान धनराशि वही धनराशि पर, वही धनराशि मूल धनराशि का चार गुना हो जाए, चार गुना यानी कि चार हो जाए, चार गुना यानी कि चार हो जाए, तो कितने वर्ष लगेंगे, तो कितने वर्ष लगेंगे। अब एक बात बताओ, एक से कोई धनराशि चार हो रही है, क्यों हो रही है, क्योंकि यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट लग रहा है, तो सिंपल इंटरेस्ट कितने का लगेगा दोस्तों, वो लगेगा तीन का, वो लगेगा तीन का। तो अब सभी प्यारे बच्चे एक बात बताएंगे, एक रुपए, एक रुपए के लिए मेरे को छह वर्ष चाहिए, एक रुपए सिंपल इंटरेस्ट के लिए मेरे को छह वर्ष चाहिए, तो तीन रुपए के लिए कितने चाहिए दोस्तों, तीन के लिए मेरे को छह तीन अठारह वर्ष चाहिए। कितने वर्ष चाहिए, अठारह वर्ष मेरे को चाहिए, यानी कि तीन, तीन, तीन यूनिट ब्याज के लिए मेरे को अठारह वर्षों की आवश्यकता होगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे मेरा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मेरा डी आंसर जो है राइट होगा। तो ऐसे करते हैं, यहाँ पे ब्याज निकालना पड़ता है मेरे को, यहाँ पे ब्याज निकालना पड़ता है, ऐसे नहीं कि भाई चार गुना हो रही है तो छह को चार से गुणा कर देंगे, छह को चार से गुणा कर देंगे, ऐसे नहीं करना आपको, छह को चार से गुणा नहीं करना। यहाँ पे दुगनी हो रही है, इसका मतलब ब्याज एक लग रहा है, एक ब्याज छह वर्ष के बराबर है, तो तीन ब्याज किसके बराबर होगा, अठारह वर्ष के छह गुना तीन के बराबर होगा, ठीक है। आया समझ सभी को, सभी, सभी को समझ में आया कि भाई, सभी को समझ में आना कंसेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपनी कॉपी में नोट कर लेना, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, हो सकता है कि आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिल जाए, ठीक है। तो आपको नोट करना नहीं भूलना भाई, ठीक है, नोट करते रहना अच्छे क्वेश्चन को, जब जहां भी मैं ऐसे बोलूँ ना अच्छा क्वेश्चन है, वहां पे उसको नोट करना ही करना है दोस्त, ठीक है भाई। देखो क्या बोला गया, 240 मीटर लंबी एक ट्रेन, एक ट्रेन 240 मीटर लंबी है, एक खंबे को 24 सेकंड में पार करती है। देखो पहली कंडीशन क्या बन रही है, पहली कंडीशन, पहली कंडीशन बन रही है कि एक ट्रेन, एक ट्रेन, एक ट्रेन एक खंबे को पार करिए, एक ट्रेन एक खंबे को पार करिए, खंबे को पार करिए तो खंबे को पार ट्रेन करेगी, खंबे को पार ट्रेन करेगी तो अपनी लंबाई के बराबर लंबाई चलेगी, अपनी लंबाई के बराबर लंबाई चलेगी, तो डिस्टेंस बराबर कितनी आएगी, ट्रेन की लंबाई कितनी है 240 मीटर, कितनी है 240 मीटर। स्पीड सॉरी टाइम कितना है, टाइम है 24 सेकंड, टाइम है 24 सेकंड। तो मेरे को बताओ ट्रेन की स्पीड कितनी आएगी, ट्रेन की स्पीड निकाल सकते हैं, ट्रेन की स्पीड निकाल सकते हैं, स्पीड कितनी आ गई? दो सौ चालीस बटे चालीस, दो सौ चालीस बटे चौबीस, तो यहाँ से दस, दस मीटर पर सेकंड क्या आ गई दोस्तों, ट्रेन की क्या आ गई? स्पीड आ गई। ट्रेन की स्पीड कितनी आ गई? दस मीटर पर सेकंड। कितनी आ गई? दस मीटर पर सेकंड। अब देखो, अब यही ट्रेन क्या कर रही है, यही ट्रेन क्या कर रही है, एक प्लेटफॉर्म को पार करिए, एक प्लेटफॉर्म को पार करिए, एक प्लेटफॉर्म को अगर पार करेगी तो कितनी दूरी चलेगी दोस्तों, कितनी दूरी चलेगी? ट्रेन की दूरी टी प्लस प्लेटफॉर्म की दूरी डी, ठीक है। तो ट्रेन की दूरी कितनी है? ट्रेन की दूरी 240 है प्लस प्लेटफॉर्म की दूरी कितनी है? 650 मीटर है। कितनी है? 650 मीटर। तो यहां से कितना हो जाएगा? जीरो, पांच और चार नौ, छह और दो, यानी कि आठ सौ नब्बे, आठ सौ नब्बे मीटर टोटल चलेगी। अब उसकी दूरी कितनी होगी, डिस्टेंस की दूरी कितनी होगी? आठ सौ नब्बे मीटर, आठ सौ नब्बे मीटर। आपको पूछा है कि कितना समय लगेगा, स्पीड कितनी है दोस्तों, स्पीड है मेरे पास 10 मीटर पर सेकंड, कितनी है? 10 मीटर पर सेकंड। अब देखो यहाँ पे टाइम सभी बच्चे बता देंगे, टाइम बराबर क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस है 890 और स्पीड है मेरी 10 मीटर पर सेकंड, तो यहाँ पे 10 से 10 कैंसिल आउट हो जाएगा, नवासी मीटर पर सेकंड, नवासी मीटर पर सेकंड, यानी कि नवासी सेकंड, सॉरी नवासी सेकंड लगेंगे मेरे को उस प्लेटफॉर्म को पार करने में, ठीक है। तो मेरे को कितना टाइम लगेगा दोस्तों, मेरे को नवासी सेकंड लगेंगे उस प्लेटफॉर्म को पार करने में। तो आया सभी को समझ में आएगा दोस्तों, सभी को ये क्वेश्चन समझ में आएगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता ना दोस्त, तो आप कमेंट करके बता देना कि हाँ सर मेरे को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया। अगली बार अगर सभी बच्चों के ज्यादा डाउट हो गए ना, देखो एक तो बात होती है अगर आपको चीजें समझ में नहीं आई, ठीक है, एक बार देख लिया, आप वीडियो को दोबारा प्ले करके देखा करो, दोबारा प्ले करके देखोगे चीजें ज्यादा समझ में आएंगी, चीजें आपके लिए ज्यादा आसान हो जाएंगी। तो आपको एक बार वीडियो दोबारा देखना है, एक बार वीडियो, वीडियो दोबारा देखना है। फिर भी चीजें नहीं समझ में आती है तो अपने साथी से पूछा करो, अपने साथियों से पूछा करो कि हाँ सर ये कैसा हुआ, हाँ भाई ये कैसा हुआ। उन चीजों से पूछोगे ना, उन लड़कों से पूछोगे तो आपको ज्यादा चीजें, जितना फ्रेंडली माहौल में रह के पढ़ाई करोगे ना, उतनी ज्यादा आपको चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। तो आपको बिल्कुल बिल्कुल देखो, एक बार वीडियो में मानता हूं कि कई बच्चों को नहीं समझ में आता, कई बच्चों को एक बार देखते ही समझ में आ जाता है, वो बच्चे ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, ठीक है। और कुछ बच्चे यहाँ पे जिनको दो बार पढ़ने से आता है, किसको तीन बार पढ़ने से आता है, तो क्यों नहीं पढ़ते भाई आप, क्यों नहीं पढ़ते? मैं बताऊं, किसी चीज को बार बार पढ़ोगे ना तो वो चीज आएगी भाई, वो चीज पक्का आएगी, उसको आना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा उसको, ठीक है भाई, ठीक है। तो ग्यारह क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर अगला देखिए। हाँ भाई क्या हुआ, क्वेश्चन तो सारे खत्म हो गए, बताओ क्वेश्चन सारे खत्म हो गए। तो इसके आगे मैं बता दूं कि RPF Constable और आरपीएफ SI के लिए pilot batch, sorry target batch उपलब्ध है। तो जो भी बच्चा आरपीएफ की बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस तक तैयारी करना चाहता है वो भाई पायलट बैच को, पायलट बैच को फटाफट जाके ज्वाइन कर लेगा, ठीक है। वहां पे आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक की पढ़ाई कराई जा रही है, बिल्कुल आपको, आपको एग्जाम, एग्जाम ओरिएंटेड जो है कंटेंट दिया जा रहा है। तो जो भी बच्चा, जो भी बच्चा आरपीएफ की तैयारी कर रहा है वो फटाफट से SSC MAKER के ऐप पे जाके वहां पे टारगेट बैच को ज्वाइन कर लेगा भाई, ठीक है। वहां पे आपको बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ाया जाएगा, आपके मॉक टेस्ट भी प्रॉपर लिए जाएंगे, बिल्कुल एकदम सिस्टमेटिक वे में आपको पढ़ाया जाएगा। तो कोई भी बच्चा बिना, अगर वो आरपीएफ की तैयारी तो बिना इस बैच के नहीं रहेगा, ठीक है, बिना इस बैच के भाई नहीं रहना, ठीक है।
आगे देखो आर्मी अग्निवीर के लिए एसएससी एसएससी की कोई भी एग्जाम के लिए संकल्प बैच और झारखंड पुलिस के लिए स्पेशल बैच और पायलट RRB ALP और टेक्नीशियन के लिए जो है पायलट बैच उपलब्ध है। तो जो भी बच्चा जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहा है उस भी एग्जाम में एनरोल हो सकता है, ठीक है, उस एग्जाम से रिलेटेड कोर्स में जो है जुड़ सकता है। आगे देखिए मैथ और रीजनिंग की डेली रोज रात आठ बजे अजय सर की लाइव क्लास होती है। तो जो भी बच्चा जो भी बच्चा मैथ और रीजनिंग को एकदम बेसिक से पढ़ना चाहता है वो अजय सर की क्लास से जुड़ना न भूले भाई, ठीक है, अजय सर की क्लास से जुड़ना न भूले रोज शाम को, रोज रात को आठ बजे, ठीक है। इसके आगे देखो ये सारी लिंक अवेलेबल है। ये देखो SSC MAKER के एप्लीकेशन की लिंक है, ये इंस्टाग्राम चैनल की लिंक है, ये फेसबुक, ये टेलीग्राम, ये ट्विटर और ये यूट्यूब चैनल की लिंक है। तो ये सारी लिंक आपको दी हुई है, आप जिस भी लिंक पे क्लिक करोगे उसी प्लेटफॉर्म पे आप तुरंत पहुंच जाओगे। तो आपको SSC MAKER के हर हर प्लेटफॉर्म से जुड़ जाना है, क्योंकि आपको आपको नई नई चीजों से अपडेट रहना, तो आप SSC MAKER के हर प्लेटफॉर्म से जुड़ जाइए। आपको आपको बिल्कुल ही जो भी नोटिफिकेशन आएगा, जो भी आपसे एग्जाम से रिलेटेड जो भी यहाँ पे आपके लिए अपडेट आएगा वो तुरंत आपको अवगत करा दिया जाएगा उससे, ठीक है। तो आप SSC MAKER के सभी प्लेटफॉर्म से इन लिंक के माध्यम से भाई जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो आज का सेशन कैसा लगा? आज के सेशन की समाप्ति अपन यहीं करते हैं। सभी बच्चे लाइक और कमेंट करके जरूर बताना कि आज का सेशन जो है आपको कैसा लगा, ठीक है। आपके कमेंट और लाइक होते हैं वही हमारे लिए दोस्तों मोटिवेशन का काम करते हैं। तो सभी बच्चे एक बार लाइक और कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हाँ सर आज का सेशन कैसा लगा, कैसा लगा, कैसा लगा, ठीक है भाई। तो चलिए फिर आज के सेशन की यहीं समाप्ति करते हैं। सभी बच्चे लाइक और कमेंट करके जरूर बताना, ये मेरा ये आपसे ये वादा करके जाओगे हाँ सर बिल्कुल लाइक और कमेंट करेंगे। सभी बच्चे वादा करेंगे, कोई भी बिना वादा किए हुए नहीं जाएगा, ठीक है। तो फिर चलिए फिर मिलते हैं कल, मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.